तो आज मैं बात करूंगा इंडिया वर्स साथ आफ्रीका का चौता टीटी मैच चल रहा था तो उसके उपर बात करेंगे तो वीडियो चुरू करने से पहले मेरी आप से रेक्वेस्ट है के चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें तो भाई आज इंडिया ने गरन जिसल्ट है संजो संग्सक्राइब करें गया तो मैं है लिए तो मैं होगता हूं कि आज जितनी दारीफ करी जाए टीम इंडिया की वो कम है क्योंकि आज टीम इंडिया के ओपनर बैट्समेंट संजो समसंग ने बहुत शांदार बैटिंग खेली उसने 109वरंकी बहु 283 रंस बनाए ठीक है साउध अफरीका को 284 रंस का टार्गेट दिया तो वह साउध अफरीका की जो बैटिंग लाइन थी वह बिल्कुल बुरी तरीके से जोएना लड़ खड़ा गई और उसमें यानिके वह पॉन्फिडेंस नहीं रहा कि हम यार यह मैच जीज सकते हैं सही के ग्राउंड की कंडिशन्स यह दी के ग्राउंड छोटा था इसकोर इधर जाधा हो सकता था मगर जो साउध अफरीका की बैटिंग लाइन थी वह बिल्कुल बुरी तरीके से डिस्ट्रप कर दी इंडियरंस बॉलर्स ने और बॉलर्स के अंदर जो है मैं कहता हूं के बहुत अच्छा और इंडिया के पास मैं समझता हूं क्योंकि इसने हमेशा अच्छी परफॉर्मस दिये आपको चाहिए याद होगा के आई से टीटोइंटी वर्ल्ड कप हो रहा था लास्वर्ड हार्दिक पांडिया को दिया उस पर यानिके कैप्टन का प्लीफ था कि य इसके इलावा अक्सर पटेल से अक्सर पटेल ने दो आवर के अंदर छे रन देके और रवी विश्णोई ने तीन अवर के इंदर 28 रन देकर एक विकेट्स हासिल करी तो अगर बात करी जाए तो साउथ अफ्रीका की पूरी टीम को 148 रन्स के अपर जो है ना धेर करके लग रहता है कि साउध अफ्रीका जो है वो डिए सो रन भी करेगा क्योंकि वाई साउध अफ्रीका की कंडीशन से सी ओगए थी कि पहले मस्बूत होते गई और इंडिया ने जो है बाअसानी उसे एक सो पैंति सरंद्स जो एना शिकस देदी और यह जो टीटवेंटी से अपने नाम करिए थ्री एक से जो है साउद अफ्रीका से यह सिरीख जी थी सूरिय कुमार यादफ ने तो पर सूरिय कुमार यादफ यानि के एक अच्छे कैप्टन साबित हो चुके उन्होंने यानि क के अपनी कैप्टन सी से यह बता दिया कि रूहित शर्मा के बाद यानिंगे रूहित शर्मा इक अच्छे कैप्टन यह जगे वह नों ने रेटायरमेंट लिए तो उसके बाद कैप्टन सी सर्ही पांडिया से जो है सूरिय कुमार यदफ के पास आई और सूरिय कुमार यदफ ने जो है यानि कि दो तीन सीरीज के अंदर जो एक अच्छी टीम मिल गई जब के देखें जब आपकी टीम के कोई सीनिय प्लेयर यानिके एकदम से रटायर्मेंट शौक अनॉंस कर दें यानिके अब किसी को भी यह चीज़ मालूम भी थी कि रोहिट शर्मा जो है स्टीट वर्ल्लकप के अंदर से लेगा मगर जब उसने अनॉंस करा तो भई फिर जो है उनके बोर्ड ने और मैं कहता हूं इ हैं बहुत अच्छी परफॉर्मस दे रहा है टीम इंडिया और अंदर भी जो है इसी तरीके से जो है टीम इंडिया परफॉर्मस देता रहेगा तो यह मिलते हम लोगों से को नई वीडियो के साथ चैनल को सब्स्राइब कर दिए का वीडियो को लाइक कर दिए मिलते को आफॉर्मस